नमस्कार मेरे चैनल में आपका स्वागत है आज मैं आप लोगों को कार्तिक मास्तनान कता का तेरहवा अध्या सुनाने जारी हूँ बोलो जैशी मन्नाराण भगवान विश्नों और जरलंधर का युद्ध प्रारंब हो गया दोनों से गदाओं बाड़ों और शूलों आधिक भीशर प्रहार हुआ देत्यों के तिछ प्रहारों से ब्याकुल देवता इधर उधर भागने लगे तब देवताओं को इस प्रकार भैभीत हुआ देख गर पल मात्र में भगवान ने हजारों देत्यों के सिरों को काट गिराया फिर तो विश्नों और जलंधर का महा संग्राम हुआ बाड़ों से आकाश भर गया लोग आश्चरे करने लगे भगवान विश्नों ने वाड़ों के वेग से उस देत्य की ध्वजा छत्र धनुष बान काट डाले इससे ब्यतित हो उसने अपनी गदा उठाकर गरोड की मस्तक पर दे मारी साथी क्रोध से उस देत्य ने विश्नों जी की छाती पर भी एक तिछड़ बाड़ मारा इसके उत्तर में विश्नों जी ने उसकी गदा काट दी और अपने शारंग धनुष पर वाड़ चड़ा कर उसको बीधना अरंब कर दिया इस पर जलंधर इन पर अपने पेने बाड़ बरसाने लगा उसने विश्नों जी को कई पेने बाड़ मार कर वैश्नों धनुष को काट दिया धनुष कट जाने पर भगवान ने गदा ग्रहड कर ली और शिग्री जलंधर को खीच क परन्त उस अगनी वत अमोग गदा की मार से भी वा दैते कुछ भी चलाय मानना हुआ उसने एक अगनी मुक्त त्रिशूल उठा कर विश्णू पर छोड़ दिया विश्णू जी ने शीव के चरड़ों का स्मर्ड़ कर नंदन नामक त्रिशूल से उसके त्रिशूल को छेद दिया जलंधर ने जपट कर विश्णू जी की छाती पर एक जोर का मुष्टिक मारा उसके उत्तर में भगवान विश्णू ने भी उसकी छाती पर अपनी एक मुष्टिक का प्रहार किया फिर दोनों घुटने टेक बाहों और मुष्टिकों से बाव युद्ध करने लगे कितनी ही देर तक भगवान उसके साथ युद्ध करते रहे तब सरस्रेष्ट मायावी भगवान उस दैत्यराज से मेग वाडी में बोले हे रण दुर्मग दैत्य श्रेष्ट तु धन्य है जो इस महायुद्ध में इन बड़े-बड़े आयुदों से भी भैभीतना हुआ तेरे इस युद्ध से मैं प्रसन्न हूँ तु जो चाहे वर मांग मायावी विश्णू की ऐसी वाडी सुनकर जलंधर ने कहा हे भावक यदि आप मुझ पर प्रसन्न है तो यह वर दिजिए कि आप मेरी बहन तथा अपने सारे कुटुम्बियों सहिद मेरे घर पर निवास करे नारज जी बोले उसके ऐसे वचन सुनकर विश्णू जी को खेत तो हुआ किन्त उसी छड़ देवेश ने तो तथास्तु कह दिया अब विश्णू जी सब देवताओं के साथ जलंधर पूर में जाकर निवास करने लगे जलंधर अपनी बहन लक्ष्मी और देवताओं सहित विश्णू को वहाँ पाकर बड़ा प्रसन्न हुआ फिर तो देवताओं के पास जो भी रत नादी थे सबको ले जलंधर पृत्वी पर आया निशुम्भ को पताल में अस्थापित कर दिया और देव, दानव, यक्ष, गंधर्व, सिद्ध, सर्प, राक्षस, मनुश्य, आदी सबको अपना वंश वर्ती बना त्रिभुवन पर शासन करने लगा उसने धर्मानुशार सुपुत्रों के समान प्रजा का पालन किया उसके धर्मराज में सभी सुकी थे बोलो जैशी मन नाराण अगर आपको मेरी या कता अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक करे, सब्सक्राइब करे, शेयर करे और कमेंट में जै माता दी जरूर लिखे